हेलो दोस्तों, आपके अपना चैनल sudhir creative classes में स्वागत है। आज हम लोग कक्षा आठ का विज्ञान का चैप्टर दो देखेंगे, जिस चैप्टर का नाम है धातु एवं अधातु। ये सारे प्रश्न mcq प्रश्न होगा और हम सिर्फ वैसे ही प्रश्नों को सिलेक्ट करते हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। बार बार इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है, सिर्फ हम वैसे ही प्रश्नों के यहाँ पर सिलेक्ट किए हुए हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, हम लोग देर ना करते चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस चैप्टर का जो पहला प्रश्न है आपके स्क्रीन पे, पहला प्रश्न है कि निम्नांकित में से किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। बताइए, यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नांकित में से किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। तो दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सोडियम, यानी ऑप्शन नंबर सी वाला इसका राइट हो जाएगा। आते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पे। नेक्स्ट है दो नंबर प्रश्न। दो नंबर प्रश्न है, सबसे अधिक सक्रिय धातु है। तो आपको याद रखना है, सबसे अधिक जो सक्रिय धातु है वो है पोटेशियम, यानी ऑप्शन नंबर जो है ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पे। नेक्स्ट है तीन नंबर प्रश्न। देखिए, तीन नंबर प्रश्न है, धातुओं का वह गुण जिसके कारण उन्हें पीटकर सीट में परिवर्तित किया जाता है कहलाता है, उसे हम क्या कहते हैं। धातु का वह गुण जिसके कारण पीटकर हम उसे चादर की तरफ फैला सकते हैं, उसे हम क्या कहते हैं। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आघात वर्धनीयता, यानी ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पे। चार नंबर प्रश्न देखिए क्या है। चौथा नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा धातु नहीं है। बताना, यहाँ पर जो भी ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से कौन है जो धातु नहीं है। तो दोस्तों याद रखना है, सल्फर जो है वो धातु नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर सी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग अगले प्रश्न पे। पांचवा नंबर प्रश्न देखिए। पांचवा नंबर प्रश्न है, धातुओं के किस गुण के कारण उनके तार खींचे जा सकते हैं। धातु को हम लोग खींच के लंबा करते हैं ना, गर्म करके, तो किस कारण से होता है। दोस्तों याद रखना है, वो लचीलापन के कारण से होता है, जिसको हम लोग एक दूसरा नाम से भी जानते हैं तन्यता, यानी ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग अगले प्रश्न देखिए। अगला है छठा नंबर। छठा नंबर प्रश्न है, सबसे अधिक सक्रिय सक्रिय अधातु है।
सबसे अधिक सक्रिय अधातु पूछ रहा है, तो क्या देखना है वो है फास्फोरस, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इस चैनल में आपको पर डे वीडियो मिलेगा और हम सबका प्लेलिस्ट बना देंगे, ठीक है। सारे सब्जेक्ट का हम प्लेलिस्ट बना देंगे। मेरा प्लेलिस्ट जाइए, वहाँ पर आपको सारे सब्जेक्ट का आपको mcq प्रश्न मिल जाएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप या तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। दोनों का लिंक हम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, ठीक है। आते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे, सात नंबर देखिए। सात नंबर प्रश्न है, निम्न में कौन सा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है? धातु है लेकिन वो द्रव अवस्था में पाया जाता है, लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। तो दोस्तों याद रखना वो है पारा, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पे, आठ नंबर देखिए। आठ नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है? बताना है, जो भी यहाँ पर ऑप्शन चार ऑप्शन दिया हुआ है उसमें से कौन कौन है जो ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करता है? तो दोस्तों ये देखना है वो है सोडियम, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे। अगला है नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है, एक अधातु जिसमें चमक होती है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग आयोडीन कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे देखिए। अगला है दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है, वह कौन सा अधातु है जो विद्युत का सुचालक है? तो दोस्तों याद रखना है वो है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट एक अधातु है जो विद्युत का सुचालक है, यानी ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे। अगला है ग्यारह नंबर, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाले धातु है। तो बताइए कि कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में कौन सा धातु पाया जाता है? दोस्तों याद रखना है वो है पारा, यानी ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे। अगला है देखिए बारह नंबर प्रश्न। बारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको पीट कर पतली चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है? किसको पीट पीट कर पतला चादर की तरह उसको फैलाया जा सकता है? दोस्तों याद रखना है वो है जिंक, यानी ऑप्शन नंबर जो है ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है, धातुओं के ऑक्साइड होते हैं। तो याद रखना है धातुओं के जो ऑक्साइड होते हैं वो होते हैं क्षारकीय, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते हैं लोग अगला प्रश्न पे। अगला है चौदह नंबर प्रश्न। चौदह नंबर प्रश्न है, फास्फोरस को कहाँ रखा जाता है? तो आप सभी को पता होगा फास्फोरस को जल में रखा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों जो भी इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट प्रश्न था सारे को मैंने कवर करा दिया, ठीक है। हम सिर्फ वैसे ही प्रश्नों को सेलेक्ट करते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, नहीं तो फिर इस चैप्टर से तो बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, लेकिन सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको इस चैप्टर पूरा अच्छा से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल में पहला बार अगर विजिट किए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।